Hello friends, कैसे हो आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो आई ये friends, विसे आपका स्वागत है हमारी YouTube Channel में तो friends, आज हम आपको बद्दाएंगे कि हमें नास्ता किस तरह और कैसी बना चाही है जो बहोती क्रस्पी और बहुती स्वाधिश्ट बनेगा जो नास्ता मैं आज आपको बना कर दिखा रही हूं। इसे आप अगर एक बार बनाओगे, तो आपकी फैमिली में हर मेंबर इसे बार बार मांगेगा हाँ friends आज मैं आपको एक ऐसा नास्ता बना कर देखा रही हूँ जो बहुत स्वाधिष्ट और अच्छा बनता है और friends कमाल की बात तो यह है कि घर के ही ingredients से बन जाता है इसके लिए आपको बाहर से कुछ भी लाने की आशकता नहीं होगी तो आएए अब हम सुरू करते हैं उसके लिए हमने लिया हुआ एक खाली बाउल तो फ्रेंस बाउल में हम डालेंगी हाफ कोटोरी मैदा हाफ कोटोरी आटा friends आपको आटा हाफ कोटोरी लेना है और स्वाधनुसार नमक और इसे आपको आटे की तरह गूत लेना है जिस तरह के हम आटा तयार करते हैं उसी प्रकार आपको उगूत लेना है तो friends देखिए मैंने इसके अंदर नमक अच्छे से मिक्स कर दिया है अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा ओईल जो कि हमारे नास्पे कोट रस्पी बनाएगा तो इसमें मो vicC air टालूंगी थोड़ा सपानी क्योंकि हमें इसे आटे की तरह से तयार आएदि मैंने दोगाव च्योंठड़ी बताया था हमें इसे आठे की तरह गूतना है आपको डोग नोर्मिली लगाना है जैसा कि हम रोटियों के लिए लगाते ही हैं उसी प्रकार का हमेरी डोग बना कर त्यार करना है मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एड़ कर रही हूं आपको एकदम से ज्यादा पानी बिल्कुल नहीं अपने टों को अच्छे सी गूतना है तो देखे आप देख सकते हैं हमारा डोग तयार हो चुका है तो देखे पर एक पैन डख लीती हूं और पैन के अंदर थोड़ा सा ओल डाल दूंगी इसमें हमें अपने प्राज पकाने हैं तो फ्रेंस आप देख सबके हैं मैंने इसमें वन स्पून ओल डाल दिया है और इसे आप धीरे-धीरे पकने दूंगी तब तक फ्रेंस मैंने ये तीन आलू लिए हुए हैं मेडियम साइज के आप देख सकते हैं इस परकार हमें दो से तीन आलू ले लेने हैं और इन्हें अच्छे से क्रश कर लेना है फ्रेंस आपको एक बात का खास देहान रखना है कि आलू जो आलू आप इसमें यूज करेंगे वो ठंडा कर लेंगी वो गरम ब तो फ्रेंस आप देख सकते हैं मैंने तीनों आलू को गृष्ण कर लिया अच्छी से तो फ्रेंस आप देख सकते हैं हमारे ओल में भी धुआ उपने लगा इसका मितलर हमारा ओल भी करम हो चुका है तो फ्रेंस ओल विमें में डालूंगी अपनी मोटे कट हुए प्याज आ एक हमने ब्राव कर लेना हमकाम ऑपने रालो के पेश्च में डालेंगे दालेगे मैं बढलेटे हैं स्वादम सार नमक तो और ते खा बनाने के लिए आप इसमें लानमिक पौडर पर ढल सकते हैं या फिर चिली फ्लेक्ष का भी यूज़ का सकते हैं तो मैंने मैं इसमें चिल में लिए हुआ है हाफ़ी स्पून गर बाद मसाला चाट मसाला जाल दिया है अब अब सभी इंग्रिडेट्स को मिक्स करेंगे में इसे में बहुत ही का मसालों का यूज किया हुआ है क्योंकि आपके रसोई में नोर्मल मिल जाएंगे और बहुत सिंपल तरीके से नास्ता बना कर दिखा रही हूँ कमाल की बार तो यह है फ्रेंट्स केस में हमें ज्यादा कुछ चीदों के आशकता भी नहीं होगी और यह आपके बच्चों को बहुत पसंदाएगा और फ्रेंट्स यह आपको रसोई में ही एवलेबल मिल जाएगा आपको इसमें इतने भी इंग्रिडेंट्स में बताऊंगी और इसमें डालूंगी वह आपकी रसोई में नोर्मल मिल जाएगे अब उपने प्यास ब्राउं करके हो चुके हैं अब भी मैंने थोड़ा सा उट पकाऊंगी अब आपने टेस्ट को बद कर लूँगे और इतवे से अपने ओनियोंस को निकाल लूँगे अपने अलो अधुर मिक्सर के पूझ वान या ने लिया है और वहाँ ओनियस में आलो से बना है उसे हीके डाल दूंगे अपनी मिक्सर के अंधर ने ने अब में पर डाल दूंगे इस्वादम साहिए अब इस अछी सी मिक्स कर दूंगी इसकา भी हमें अच्छा सा मिक्स्चर बना लिक्स कर दिया है उसे सिर्फ अपनी इसमय घटे च्टे लगा लिगी क्योंकि हमें इसकी छोटी छोटी बिट तयार कर लेनी है तो देखे फ्रेंस मैंने इस प्रकार इसे तयार कर लिया है और अपने बाउल के अंदर इसे डाल दूँगी तो देखे फ्रेंस मैंने इसे इसके अंदर डाल लिया है और एक एक उठा कर मैं इसकी पतली पतलियां रो बेलना है और नहीं ज्यादा छोटा आप मैं इसे मेडिया माकार में बेलूगी और आपको इक बात का खास ध्यान रखना है कि इसे आपको ना तो ज्यादा पतला बेलना है और नहीं ज्यादा मोटा मैं भी आपको इसकी कंडिशन दिखा दूगी तो फिर इस देखे आप अब मैंसे इसे यही पर रख दूँगे और दूसरा भी इससे परकार बेल लूँगी तो फ्रेंट्स आपको तीन से चार ऐसे ही रोटियां रोटियो की तरह बेल करने रख लेना है इससे भी हमें इसी परकार गोल बना लिया है तो देखें फ्रेंट्स हमारा अब हमने एक तवारस लिया है अपनी कैसे और इससे एके करके हमें इसे शेक लेंगे अब को इसे थोड़ा थोड़ा पकाना है बिल्कुल लो फ्लेम पर ही आप इससे जीरे जीरे पका लेंगे ठीकी करके हम चारो डोटियों को इसी तरह है पका लेंगे जीरे जीरे बस आपको इसी कम्डिशन में इसी उतार दीना है अपसे चोटे शोटे करके हम चोड़ेशन के इस परकार लियां थिर्य है करके पर देखके है धूसर रोटी हो के इसा सिरी त्रह पकार लिए तो द dif करके हम चैख मेशने इसा प्रकार लिएगि तो फ्रेंट आप देख सकते हैं, मैं ने रुटी इसी पर किशेग ले थी अब हम इस पर थोड़ा सा सोस लगाएंगे या फिर आप इसी पर सेजवान जट्नी नगा सकते हैं मैं इस पर सेजवान चटनी लगा रहे हूं आप इसमें सोस का भी यूज कर सकते हैं और इसी मैं चारू तरफ इसी अच्छी सी फैला लूँगी तो आप देख सकते हैं मैंने अपनी सेजवान टेटेश के चार तरफ फैला ले गए और जो मैंने आलू का अपना प्याज का मिक्स्चर था बनाया था वो मैं वन स्पून इसी के उपर रख लूँगी तो फैंस मैंने इसके उपर मोज्रियल चीज डाल दी है तो देखी और अब मैं इसी उपर से बंद कर दूँगी तो आप देख सकते हैं इसे आपको इसी परकार तयार कर लेना है एकी करके सभी नास्तों को हम इसी परकार तयार कर लेंगी फ्रेस आप देख सकते हैं मैंने दूश्री पर लेली है और इसके उपर भी मैं इसी तरह चटनी लगाऊंगी तो देखे मैंने एके करके सभी नास्कों को तयार कर लिया है आप देख सकते हो अब मैं अपनी गैस पर रखोंगी पैन और धीर धीरे ने शेक लूगी तो फ्रेंज आप देख सकते हैं हमारे पैन में चया से अरवल्डा साथ टेढकर टेसे लूंगे ही YouTube आपको इस परकारसे घुड़ा कि लिए त्यार हो जाएगा तो फ्रेंज आप देख सकते हैं आपकी से स्क लिड़ीन में तरह तक है अश्यल मीड में थीरे यसी परसा थारों तरफ से चेँग लूगी साब देख सकते ह यहां से यह शिकर तयार हो चुका है यह चारो तरफ से बढ़े अच्छी तरिके से शिख चुका है आप देख सकते हूं तो देखी फ्रेंड्स एक ही करकी मैं सभी अपने नासों को तयार कर लोगी तो देखी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा नासा कितना बढ़िया और अच्छा बना हुआ है तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ और इसने से चीज तो ऐसे बाहर निकल के आई हुए है बहुत यम्मी और बहुत ही बढ़िया लग रही है तो देखिए इस परकार आप भी अपने घर पे ही ऐसा क्रस्पी और बढ़िया नास्ता बनाईएगा और अपने बच्छे को खिलाईएगा वह आपके बच्छे को बहुत पसंद आएगा तो फ्रेंज आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है कमेंट वोक्स में लिकर जरूर दबताईएगा तो अगली एक ऐसी ही न्यू रैसिपिक साथ फिल से आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिक नमेश का